कांग्रेस पार्टी वैसे तो देश की सबसे पुरानी पार्टी है और संसद में दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है, लेकिन अधिकांश राज्यों में भाजपा का शासन है और केंद्र में भी लगातार तीसरी बार भाजपा की सरकार है। हरियाणा की नब्बे विधानसभा सीटों पर एक अक्टूबर को चुनाव होगा, जबकि जम्मू कश्मीर की नब्बे विधानसभा सीटों के लिए अट्ठारह सितंबर, पच्चीस सितंबर और एक अक्टूबर को विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं। दोनों राज्यों में चार अक्टूबर को मतगणना होगी और उसी दिन परिणाम जारी किया जाएगा। जम्मू कश्मीर में बीते छह साल से राष्ट्रपति शासन है तो हरियाणा में दस साल से भाजपा का शासन है। हरियाणा राज्य की नब्बे विधानसभा सीटों पर कुल नवासी लाख मतदाता हैं, जिसके चुनाव पर पूरे देश की नजर है, जबकि जम्मू कश्मीर में करीब सत्तासी लाख से अधिक वोटर हैं, जो काफी समय बाद अपने मताधिकार का उपयोग करने जाएंगे। भाजपा ने लोकसभा चुनाव से पहले मुख्यमंत्री पद से मनोहर लाल खट्टर को हटाकर एंटी इनकम्बेंसी दूर करने का प्रयास किया, तो साथ ही राजस्थान के बड़े नेता डॉक्टर सतीश पूनिया को प्रदेश प्रभारी बनाकर यहाँ के करीब तीस फीसदी जाट वोट बैंक को साधने पर भी फोकस किया है। हरियाणा में बीते दो विधानसभा चुनाव में जाट बनाम अन्य जातियां करके भाजपा सत्ता पाने में कामयाब रही है। हालांकि पिछले चुनाव में भाजपा को पूर्ण बहुमत नहीं मिला था, लेकिन सात सीटों वाले दुष्यंत चौटाला को साथ लेकर सरकार बना ली थी। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले दुष्यंत चौटाला के साथ अलायंस खत्म करके भाजपा ने नायब सिंह सैनी को मुख्यमंत्री बनाया, जो सैनी वोटर्स को साधने के रूप में देखा जा रहा है। बीते दस साल में हरियाणा में जाट आरक्षण आंदोलन, किसान आंदोलन और बीते साल महिला पहलवान आंदोलन के कारण भाजपा कमजोर पड़ती दिखाई दे रही है। इसके चलते कांग्रेस पार्टी अपने लिए काफी स्कोप देख रही है, किंतु खुद कांग्रेस पार्टी भी यहाँ पर तीन चार धड़ों में बटी दिखाई दे रही है, जिसके कारण भाजपा अलग तरह की रणनीति बनाकर चल रही है। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले भाजपा ने बिंदु चौधरी और उनकी बहन को अपने पाले में लेकर जाट वोट में सेंधमारी करने का प्रयास किया। बिंदु चौधरी हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री बंसीलाल चौधरी के बेटे की बहू है। इसके अलावा कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष अशोक तंवर भी भाजपा में हैं, तो साथ ही कुलदीप बिश्नोई को भी भाजपा अपने पाले में ले चुकी है। कांग्रेस में पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र हुड्डा, राज्यसभा सांसद रणदीप सुरजेवाला और कुमारी शैलजा के बीच वर्चस्व की जंग चल रही है। कुमारी शैलजा हरियाणा की सबसे बड़ी दलित नेता मानी जाती हैं। इन तीनों में लड़ाई इस कदर जारी है कि भूपेंद्र हुड्डा और रणदीप सुरजेवाला एक दूसरे पर खुलेआम जमकर बयानबाजी कर रहे हैं। भूपेंद्र हुड्डा ने सुरजेवाला पर हमला बोलते हुए ट्वीट कर उनको मीठा चमचा और प्रियंका गांधी वाड्रा को भी चैलेंज करते हुए लपेटे में लिया। इसके बाद रणदीप सुरजेवाला भी भड़क गए, लेकिन अंततः एक बात साफ हो गई है कि हरियाणा में भी राजस्थान के अशोक गहलोत और सचिन पायलट की तरह लड़ाई चल रही है। बात यदि भूपेंद्र हुड्डा के करियर की करें तो दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं और चौदहवीं लोकसभा में रोहतक से जीतकर सांसद बने थे। इसके साथ ही चार बार से विधायक भी हैं। मार्च दो हज़ार पाँच से दो हज़ार चौदह तक लगातार दस साल तक भूपेंद्र हुड्डा हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे। उनके बेटे dipendra hudda भी लोकसभा सांसद हैं और दोनों बाप बेटे यहाँ कांग्रेस की सरकार बनाने के लिए जुटे हुए हैं। dipendra hudda को इस बार मुख्यमंत्री पद का दावेदार बताया जा रहा है। भाजपा की दस साल से सरकार होने के कारण एंटी इनकम्बेंसी है और इसका फायदा कांग्रेस को निश्चित रूप से मिलेगा, लेकिन उसे सत्ता पाने का रास्ता भाजपा की रणनीति से तय करना पड़ेगा। माना जा रहा है कि राज्य में जाट समाज भाजपा से नाराज है, इसलिए भाजपा ने डॉक्टर सतीश पूनिया को प्रदेश प्रभारी बनाकर नाराजगी कम करने का प्रयास किया है।
भाजपा अभी से भूपेंद्र हुड्डा के शासनकाल में गुड़गांव की सैकड़ों एकड़ जमीन की खरीद फरोख्त और उसमें प्रियंका गांधी के पति रॉबर्ट वाड्रा के साथ डीएलएफ जमीन घोटाला करने के मामले को प्रमुखता से उठा रही है, तो कांग्रेस ने भाजपा के 10 साल के शासन को अब तक का सबसे बुरा शासन बताया है। डीएलएफ घोटाले को लेकर भाजपा मुखर है, लेकिन पार्टी के पास अपनी सरकार के कामकाज को जनता के सामने रखने का भी दबाव है। वास्तव में देखा जाए तो हरियाणा में कांग्रेस को शासन तभी मिल सकता है जब हुड्डा परिवार को पंजाब के कैप्टन अमरिंदर सिंह की तरफ फ्री हैंड कर दिया जाएगा, अन्यथा कांग्रेस पार्टी गांधी परिवार के भरोसे सत्ता प्राप्त नहीं कर सकती है। इसके अलावा किसान आंदोलन को प्रमुखता से उठाने, महिला पहलवान आंदोलन में शामिल महिला पहलवानों को टिकट देकर मैदान में उतारने और भाजपा सरकार की नाकामियों को उजागर करेगी तो ही सत्ता मिलने की संभावना बन सकती है। भाजपा की बात की जाए तो लगातार तीसरी बार सत्ता प्राप्त कर दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी ये दिखाना चाहेगी कि राज्य की सबसे बड़ी आबादी के नेता को मुख्यमंत्री नहीं बनाकर उसने जो रणनीति अपनाई थी वह लगातार तीसरी बार भी कारगर साबित हुई है। देखा जाए तो भाजपा 2014 के बाद इस रणनीति पर काम कर रही है कि जिस राज्य में सबसे बड़ी आबादी की जाति है उसको अनदेखा कर छोटी जातियों के मुख्यमंत्री बनाए जाते हैं। भाजपा ऐसा हरियाणा के अलावा गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र जैसे राज्यों में कर चुकी है। हालांकि पिछले कुछ समय से इस नीति को फिर से बदला जा रहा है, जिसका नतीजा गुजरात में देखा जा चुका है। गुजरात में भाजपा ने पटेल समुदाय से आने वाले भूपेंद्र पटेल को मुख्यमंत्री बनाया तो उसे अब तक की सबसे बड़ी जीत हासिल हुई। हरियाणा में भाजपा ने लोकसभा चुनाव से पहले मुख्यमंत्री तो बदला, लेकिन फिर भी सबसे बड़ी आबादी को अनदेखा किया गया, जिसके कारण वहां पर राजनीतिक हालात भाजपा के पक्ष में दिखाई नहीं दे रहे हैं। अब तक भूपेंद्र हुड्डा कह रहे हैं कि उनका आम आदमी पार्टी के साथ कोई अलायंस नहीं है, लेकिन जिस तरह से आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल के जेल में होने के बाद भी पूरे दमखम से चुनाव की तैयारी कर रही है, उससे कांग्रेस चिंतित जरूर है। भले ही पंजाब में आम आदमी पार्टी ने अपने वादे पूरे नहीं किए हों, लेकिन हरियाणा में भी फ्री घोषणाएं करके सत्ता पाने का काम किया जा रहा है। ऐसे में यदि हरियाणा में कांग्रेस आम आदमी पार्टी के बीच अलायंस नहीं होता है तो भाजपा को निश्चित रूप से फायदा होगा। वैसे इस बात की पूरी संभावना है कि भाजपा की लगातार तीसरी बार सत्ता में आने से रोकने के लिए कांग्रेस और आम आदमी पार्टी अलायंस कर सकती है। हरियाणा में राजनीतिक उठापटक जोरों पर है। आने वाले महीनों में यहाँ की सियासत पूरे उफान पर होगी, इसलिए हरियाणा की राजनीति में होने वाले हर छोटे बड़े घटनाक्रम को लेकर मैं समय समय पर वीडियो लेकर आता रहूंगा। यदि आपको हरियाणा की राजनीति में इंटरेस्ट है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा लीजिए। साथ ही वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करके कमेंट कर वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए।